नमस्कार, स्वागत है आप सभी का CNBC Awaaz पर। भारतीय बाजारों में आज डे लो से रिकवरी फिर लौटती हुई 30 पॉइंट ऊपर निफ्टी 50 आपको दिखाई देगा और निफ्टी बैंक की तस्वीर भी आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे, जहां पर कल का सत्र बेहद जोरदार था, आज मामूली बढ़त देखने को मिल रही है, सिर्फ 17 पॉइंट ऊपर ये इंडेक्स ट्रेड करता हुआ। मिड कैप्स में कल हमने निचले लेवल से एक अच्छी रिकवरी देखी और आज मिड कैप्स में बोलबाला ज्यादा है, 590 अंकों का इजाफा, तो ब्रॉडर मार्केट आउट परफॉर्म कर रहा है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो उस लिहाज से काफी बेहतर है कल की तुलना में। इस बीच आपके लिए कंट्रीब्यूटर्स लेकर आते हैं वो पर्टिकुलर स्टॉक्स जहां पर सबसे ज्यादा हरकत देखने को मिली है। दिग्गज काउंटर्स जो आज पार्टिसिपेट कर रहे हैं मूव्स में तेजी और मंदी की तरफ दोनों, तो टेक्नोलॉजी में इन्फी और टीसीएस का हाथ है। एक्सिस बैंक जेफरीज की रिपोर्ट के बाद खरीदारी, भारती एयरटेल में कुछ तेजी की पोजीशंस। कल आईसीआईसीआई बैंक में अच्छी खासी तेजी थी, आज थोड़ा सा मुनाफा वसूली का दबाव और यही स्थिति एमएनएम, बजाज फाइनेंस और एचडीएफसी लाइफ में भी बन रही है। ये आपके लिए ताज़ा हाल स्क्रीन पर दिख रहा है। ऐसे में हमारे जानकार जो इस हफ्ते हमारा साथ दे रहे हैं उनकी तरफ से किस तरह की रणनीति रहेगी ये समझेंगे। पहले आपके लिए लेकर आते हैं आ, कल तक के अपडेट्स। तो सभी ट्रेड्स दरअसल थोड़े से नेगेटिव साइड पर बैठ रहे हैं। रूपक माइनस सिक्स परसेंट पर, माइनस थ्री परसेंट ओम के ट्रेड्स हैं और Devang Shah minus zero point eight percent तक के रिटर्न्स दिखा रहे हैं। आज कंसिडरिंग इंडेक्स नहीं चल रहा है ज्यादा, लेकिन मिड कैप्स में जोश है। क्या एक कमबैक दिखाने की कोशिश होगी रूपक? अप्रोच क्या है?
जी, अप्रोच लॉन्ग साइड में रहेगा मेरे ख्याल से twenty four thousand nine hundred, twenty four five thousand one hundred के बीच में निफ्टी रहेगा और मिड कैप्स में रिकवरी का स्ट्रेंथ दिख रहा है, तो मिड कैप बेस्ड फोकस रहेगा और इंडेक्स में हमारा जो व्यू है वो साइडवेज रहेगा एक दो दिन के लिए, तो ओवरऑल लॉन्ग साइड में रहेंगे, मिड कैप स्टॉक्स की तरफ ही फोकस रहेगा।
मिड कैप्स पर ही फोकस। ओम, आपकी अप्रोच क्या है इस मार्केट में?
अ, जी, यहाँ पे जैसे कि मार्केट ने आज भी स्टार्ट बिलो से किया है और फिर देखना कि हमने लास्ट एक घंटे के सत्र के बाद यहाँ पे थोड़ी सी रिकवरी आते हुए देखी है। तो मिला-जुला के अगर हम देखें तो 24,880 का अच्छा खासा सपोर्ट है और एक अटेम्प्ट भी हो सकता है कि 25,014 का जो आज का जो हाई लगा है उसे भी ब्रेक करने का अटेम्प्ट हो पाए। बैंक निफ्टी थोड़ा मुझे मोटिवेट लग रहा है यहाँ से, तो मोस्ट प्रेफरेबली अगर यहाँ पे अगर किसी निफ्टी के दायरे अगर लेने कोई लेने से निफ्टी अगर ट्रेड के लिए अगर है तो 24,950 के आसपास यहाँ पे एक बाइंग का अप्रोच रख सकते हैं जो कि पच्चीस हजार साठ सत्तर लेवल के ओर के दिखा सकता है।
ओके, तो ये इंडेक्स पर एक व्यू हो गया।
देवांग, आपकी रणनीति क्या रहेगी, इस मार्केट को कैसे ट्रेड करें?
जी मार्केट में जिस तरह हमने देखा है एक करेक्शन के बाद यहाँ पे एक सपोर्ट लिया तो 24,800 के अराउंड निफ्टी फ्यूचर का सपोर्ट है, तो लॉन्ग साइड का अप्रोच रहेगा in this particular level, stock specific approach रखने की सलाह रहेगी।
स्टॉक स्पेसिफिक्स पर फोकस किया जाएगा। यह आपके लिए फिलहाल एक अपडेट है। अच्छा, इन्फोसिस पर एक अपडेट आ रही है कि इन्होंने एक बेल्जियम बेस्ड कंपनी के साथ करार किया है, आ, आ, कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स क्लाउड वाले दरअसल बेल्जियम बेस्ड प्रॉक्सिमस के साथ डेवलप करते हुए दिखाई देंगे। स्टॉक डेढ़ परसेंट ऊपर। चलिए ट्रेड्स पर आते हैं। देवांग, आपसे मैं शुरू करूंगी। आ, कल और आज में कुछ ट्रेड्स आपने अभी भी होल्ड किए हुए हैं। एक तो पिडिलाइट है, लेकिन एसबीआई लाइफ में स्टॉप लॉस ट्रिगर हो गया, कंसिडरिंग वो मामला ही टल गया है। आ, जो उम्मीद थी कि जीएसटी थोड़ा सा घटता हुआ दिखाई देगा इंश्योरेंस के लिए, वो जीओएम को सौंपा गया है, तो होपफुली अगली बैठक में इस पर कुछ विचार आएगा। आप नया ट्रेड क्या जोड़ना चाहेंगे?
यहाँ पे एक नया ट्रेड जोड़ना चाहेंगे भारती एयरटेल का। ओवरऑल चार्ट स्ट्रक्चर देखे, स्टॉक ने एक सपोर्ट लिया on the daily chart, retrace किया हुआ है, तो हमें लगता है कि यहाँ से एक बाउंस बैक देखने मिल सकता है। भारती एयरटेल खरीदना है, खरीदने के साथ रहेगी स्टॉप लॉस रखना है 1523, टारगेट है 1650।
1650, सोलह सौ पचास के लिए एक बाय साइड का ट्रेड। भारती आज करीब एक परसेंट ऊपर ट्रेड कर रहा है। फिफ्टीन ट्वेंटी थ्री स्टॉप लॉस के तौर पर काम करेगा। ध्यान रखिएगा, पिडिलाइट का ट्रेड अभी भी होल्ड कर रहे हैं और ग्लेनमार्क फार्मा में आज सुबह में ग्लेनमार्क लाइफ में beg your pardon profit book किया था। रूपक के Portfolio में दो ट्रेड्स है, एक तो एंजल वन इनके हाथ में अभी भी है और दूसरा है डीएलएफ। एफडीसी और ईपीएल में कल के सत्र में स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ। एक नया ट्रेड जोड़ेंगे रूपक, क्या रहेगा वो?
रहेगा सुमिटोमो केमिकल स्टॉक ने एक छोटा जो कंसोलिडेशन था उसके ऊपर ब्रेकआउट दिया और इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेज को ऊपर सस्टेन कर रहे हैं, तो स्टॉक पे ट्रेड पॉजिटिव रहेगा शॉर्ट टर्म में। अपसाइड में 620 तक जा सकता है और नीचे एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना होगा 537 का।
तो 537 का आप स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिएगा और ये बाई साइड का ट्रेड है। स्टॉक है करीब करीब पाँच परसेंट ऊपर, फाइव फिफ्टी सेवन के आसपास ट्रेड करता हुआ, तो क्लियरली ट्रैजेक्टरी इसकी और मजबूती की तरफ जा रही है। एक बार टारगेट दोहराएंगे रूपक, आई डोंट थिंक हमारी टीम वो नोट कर पाई है।
हाँ, टारगेट 620 रहेगा।
620 के टारगेट के लिए एक मौका, 537 आपके लिए स्टॉप लॉस के तौर पर काम करेगा। चलिए अब ओम के Portfolio पर नजर डालते हैं। तो ओम ने भी टाटा एलेक्सी होल्ड किया है और बर्जर पेंट्स के साथ बने हुए हैं। आज सुबह में एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में प्रॉफिट बुक किया 715.50 पर। आ, ओम, नया ट्रेड?
जी, मेरा यहाँ पे पहला ट्रेड रहेगा गुजरात अल्कलाई पे।
और 850 के अप्रॉक्स यहाँ पे अब ये ट्रेड कर रहा है। काफी अच्छे कंसोलिडेशन के बाद एक डिक्लाइनिंग ट्रेंड लाइन को यहाँ ब्रेक करता हुआ नजर आया है और यहाँ पे हमें लग रहा है कि लास्ट दो दिन के वॉल्यूम और डिलीवरी वॉल्यूम्स भी काफी अच्छे यहाँ पे एक स्पाइक हमें देखने को मिला है। तो यहाँ पे 853 का करंट भाव है, इसका स्टॉप लॉस रखेंगे हम 805 और टारगेट रखेंगे 970।
ओके, तो ये फिलहाल 970 के लिए एक मौका गुजरात एल्कलीज में बनता हुआ चार परसेंट ऊपर ये काउंटर भी इस समय ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पर भी अच्छा खासा मोमेंटम 805 के आसपास का आप स्टॉप लॉस जरूर लगाइएगा। आ, ये इनफैक्ट एक एक ट्रेड हमारे जानकारों की तरफ से आ गया। आई थिंक देवांग एक और ट्रेड दे पाएंगे, उस पर आएंगे आगे, लेकिन फिलहाल वक्त हो रहा है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आईपीओ मार्केट काफी गर्म है और एक और कंपनी दरअसल आज बाजार में उतर आई है, पीएन गाडगिल, महाराष्ट्र की जानी मानी ज्वेलरी कंपनी है। इसके मैनेजमेंट से हम रूबरू होंगे ब्रेक के ठीक बाद। आप देख रहे हैं Khiladi No. 1। अब बात करेंगे आईपीओ मार्केट की। यहाँ पर काफी ज्यादा एक्शन देखने को मिल रहा है। आज दरअसल पीएन गाडगिल एक प्रसिद्ध ज्वेलर है जो महाराष्ट्र स्थित कंपनी है, इन्होंने अपनी आईपीओ को खोला है। निवेशक इसमें 12 सितंबर तक दरअसल निवेश कर पाएंगे। मैं आपको कुछ फेयर चीजें बता देती हूँ। प्राइस बैंड चार सौ छप्पन से चार सौ अस्सी रुपए प्रति शेयर के बीच रखा गया है। 1100 करोड़ का इशू है जिसमें लगभग फ्रेश इशू 850 करोड़ का रहेगा, यानी कि ज्यादा कंपनी के पास वो पैसा आता हुआ दिखाई देगा। करीब 250 करोड़ हमारे साथ दरअसल ओएफएस में जाते हुए दिखाई देंगे। कंपनी के एमडी और सीएफओ दोनों हमारे साथ हैं। आप दोनों का ही स्वागत है CNBC Awaaz पर। और एक डिस्क्लोजर मेरी तरफ से, हमारे परिवार में, मैं पुणे की हूँ, तो जो भी ज्वेलरी बरसों से खरीदी गई है वो गाडगिल से ही खरीदी गई है। तो इट्स क्वाइट एक्साइटिंग कि लगभग 200 साल पुरानी ये कंपनी और फिर पीएन गाडगिल गठित हुआ था 2013 में, इफ आई एम नॉट मिस्टेकन।
200 साल पुरानी।
मुझे बताइए सौरभ, इस आईपीओ के पीछे क्या मकसद था? क्योंकि यू नो आपकी काफी बड़ा एस्टैब्लिश्ड ब्रांड है, तो ये जो आप फंड रेस कर रहे हैं उसका इस्तेमाल प्राइमरीली किसके लिए रहेगा?
थैंक यू, सबको शुभकामनाएं, गुड मॉर्निंग। जैसे आपने कहा कि हम ऑलमोस्ट 200 साल से ज्वेलरी इंडस्ट्री में है। सांगली से पूना आए थे, पूना में 1958 में आए थे और वहाँ से ये पूना की जर्नी चालू हुई। Today we are at 39 stores. और सब लोग पूछते हैं कि आईपीओ क्यों और इस टाइम पे क्यों, तो इसके दो रीज़न है। एक जो मेरे दादाजी थे, दाजी काका, जो सांगली से पूना आए थे, उनका एक सपना था, उनकी एक विजन थी कि हमको कभी ना कभी Stock Market पे लिस्ट करना है और एक एक बड़े पैमाने पे काम करना है।
और दूसरा है कि जो फ़िलहाल जो समय है, जो ऑर्गेनाइज्ड ट्रेड की तरफ जो रुझान लोगों का बढ़ रहा है, जो ग्रोथ इंडस्ट्री में दिख रही है और जो पोटेंशियल एक्सपेंशन का है, उसके चलते हमें लगा कि आईपीओ से राइट व्हीकल है जिससे हम लोग हमारी रीच और बड़ी कर सके। आईपीओ का एक सिंगल सिंगल पॉइंट एजेंडा था to be Maharashtra number one jeweller.
जी।
आज हम नंबर ऑफ स्टोर्स देखें तो we are at number two, Tanishq number one पे है, around 55 plus stores. So plan ऐसा है कि आईपीओ के बाद 20 स्टोर ऐड करके दो साल में to be the number one player in Maharashtra. और इसके बाद फिर जैसे पेशवा गए थे महाराष्ट्र से मध्य प्रदेश, वहाँ से छत्तीसगढ़, झारखंड, यूपी, बिहार, वो जर्नी आगे करनी है।
जी। ओके।
और इसीलिए ये आईपीओ का प्लानिंग हुआ। बहुत सी चीज़ें इसके अंदर हमने हमने बदल के हमारे इसमें प्राइमरीली जो हमारी पोजीशनिंग आज भी है वो एक यूनिक पोजीशनिंग है, क्योंकि हम, मुझे लगता है इंडिया के ओनली ऑर्गेनाइज्ड फैमिली ज्वेलर है।
हम्म।
मैं इसका कहना चाहूँगा कि एक फैमिली ज्वेलर होता है जो आपसे, जिसके साथ आपकी रिलेशनशिप होती है सालों सालों से, जनरेशन्स टुगेदर।
जी हाँ।
जो हमारे पास पच्चीस तीस लाख कस्टमर्स है जो हमारे साथ तीन जनरेशन, दो जनरेशन जुड़े हुए हैं। और along with that we are organized, जहाँ पे सिस्टम प्रोसेसेस है, एसओपीज़ है, कंप्लायंस है।
हम्म।
तो मुझे लगता है ये यूनिक कॉम्बिनेशन है और लोगों को यही कॉम्बिनेशन चाहिए। जो हमारे पास जो लोगों की शिफ्ट हो रही है अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर से, उनको ये सेक्टर, ये जर्नी बहुत ईजी लग रहा है। और जैसे आप फैमिली ज्वेलर के पास जाके रिपेयरिंग करते हो, पॉलिशिंग करते हो, एडवाइस लेते हो, कोई ज्वेलरी बनवाते हो made to order, so we do all those things.
हम्म। Okay.
We are one of the only player जिनके पास थर्टी परसेंट बिजनेस आता है मेड टू ऑर्डर से।
मेड टू ऑर्डर से।
So which is like a family jeweller. So we are saying
तो कोई यूनिक चीज अगर आपको बनानी है वो पीएन गाडगिल बना कर देता है।
कोई भी चीज़ आपको बनानी है, नॉट इवन यूनिक, आपको अगर मिक्स एंड मैच करना है कि मुझे ये पेंडेंट चाहिए, ये चेन चाहिए, इसको करके चाहिए, मुझे बैंगल ये साइज में बनानी है, इसमें थोड़े बदल करके चाहिए।
हाँ। हम्म।
And our USP we do it very quickly, from forty eight hours to seven to ten days we finish the entire process.
Right.
So आपके लिए वो स्वीट स्पॉट भी है कि आपने ऑर्डर दी, आपके लिए खास बनाई गई है और in a short span of time.
किरण, मैं आपसे वेरी क्विकली समझना चाहूँगी, 20 स्टोर्स आप लॉन्च लेकर आएँगे, शुरू करेंगे। नॉर्मली आपके कुछ फ्रेंचाइज वाले स्टोर्स भी होते हैं, उनको आप नहीं गिन रहे हैं इसमें? और पर स्टोर रफली किस तरह का रेवेन्यू कर लेते हैं आप लोग?
So good morning and thank you for this question. आज तक हमारे जो जुलाई जून 30 2024 तक का अगर देखें तो हमारे 39 स्टोर्स है, जिसमें 28 कंपनी ओन है और 11 जो है वो फ्रेंचाइजी है।
हम्म। ठीक है।
आने वाले कार्यकाल में आगे के दो साल में हम जो प्रोजेक्शंस कर रहे हैं वो कि वित्तीय वर्ष 25 के लिए हम नौ स्टोर का प्लानिंग कर रहे हैं और वित्तीय वर्ष 26 के लिए तीन स्टोर का प्लानिंग कर रहे हैं। इसके अलावा ये साल में ऑलरेडी हमने तीन स्टोर जो है वो पहले Q1 में लॉन्च कर दिए हैं।
हम्म।
सो आने वाले टाइम में जो मेन फोकस रहेगा वो कंपनी ओन कंपनी ऑपरेटेड, मतलब कंपनी के खुद के स्टोर्स का एक्सपांशन का रहेगा।
हम्म।
फ्रेंचाइजी की इंक्वायरीज बहुत आ रही है, but right now our focus is to expand our own wings and उसके बाद में फ्रेंचाइजी का जो है, द मोमेंट वी डिसाइडेड कि जैसे सौरभ ने बताया पेशवा रूट के बारे में, so we are also doing the scientific study and you know the respective region का, तो जैसे जैसे अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी we are also planning to expand in franchise, but right now franchise ज़्यादा कंपनी ओन स्टोर्स पे focus.
Okay. कंपनी कंपनी ओन रहेंगे। और रफली एक स्टोर आपके लिए कितनी कमाई कर लेता है? मैं कहीं पढ़ रही थी करीब वो 120 से 150 करोड़ के आसपास है।
So the figure is 170 crore per store, जो कि आज मार्च 24 के ऑडिटेड फाइनेंशियल्स है। Going forward also we will keep the same momentum for next upcoming stores also.
अब सौरभ, एक चीज, आप लोग पीएनजी वाला ब्रांड होल्ड नहीं करते हैं, is it shared amongst the family?
No, तो जैसे आपने कहा 1958 में हमने पार्टनरशिप कंपनी जो फॉर्म की थी वो हमारी पार्टनरशिप है which owns the brand.
Ji
2013 the partnership we created a private limited company who was given the right to use the brand PNG.
okay.
So both are the both are our companies, but one is a partnership which holds the brand, and a private limited company which today is public limited company has been assigned perpetually to use the brand
Okay, तो फिर then the listed entity PNG will control the brand, will have ownership of the brand.
for, for perpetually.
Okay, uh, एक चीज मुझे बताइए, जिस तरह की ग्रोथ आपके नंबर्स में बहुत स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिली है, you know in the last three years normally company they pull up their socks जब आईपीओ की प्लानिंग हो रही है, लेकिन how is the vision forward? अगर आप कह रहे हैं कि आप दूसरे राज्यों में भी उतरना चाह रहे हैं, you want to go beyond Maharashtra, किस तरह की ग्रोथ आप रफली एंटिसिपेट कर रहे हैं जब वो एक टारगेट रहेगा?
देखो, फर्स्ट टू इयर्स तो हम महाराष्ट्र में रहेंगे। सो यहाँ पे जो ग्रोथ हमने हम नॉर्मली करते तीस पैंतीस टक्का, वो ग्रोथ आगे दो साल भी हमें लगता है कि we can easily maintain that that momentum, क्योंकि इसमें बहुत से almost all the store into area जहाँ पे हमारा ब्रांड ऑलरेडी पॉपुलर है, जहाँ पे लोगों का हमारा कनेक्शन है। तो दो साल ये जो हमें लगता है कि महाराष्ट्र में हम रहेंगे, सिक्सटी सिक्सटी फाइव स्टोर तक पहुँचेंगे, और मुझे लगता है कि इसमें ग्रोथ thirty thirty five percent annually growth हम लोग इजीली मेंटेन कर सकते हैं।
हम्म
ईयर थ्री में हम लोग जब आउट ऑफ महाराष्ट्र जाएंगे तब ये जो नए स्टोर खुले, ये स्टोर पहुँचेंगे मैच्योरिटी लेवल के ऊपर और वहाँ नए स्टोर खुलेंगे। तो I think on average company की विजन रहेगी thirty thirty five percent growth should be a consistent growth which we can foresee, because हम लोग एक्सपेंशन भी कर रहे हैं in a organized way, in a planned way.
जी।
हम लोग uh, हर बड़ी सिटी में या हर uh, जो मार्केट लग रहा है वहाँ नहीं, वहाँ जाने के बजाय हम लोग स्टेट में फोकस करके महाराष्ट्र के बाद नेबरिंग स्टेट में जाएंगे, वहाँ पे फोकस करेंगे।
तो आपका लार्जली क्लाइंटेल जैसे पुणे जैसे शहर में, पीएनजी मुंबई में भी है लेकिन पुणे में ज्यादा दिखता है, तो आपका कोर कस्टमर किस तरह के शहरों में बैठा है और कितना औसतन खर्च करता है?
सो कस्टमर वाइज देखा तो we look at people in two buckets primarily. एक जो महाराष्ट्रियन बाय कास्ट है और दूसरे जो महाराष्ट्रियन है because of the tenure they live in Maharashtra.
हम्म जी।
So आज ये अगर दो बास्केट देखें तो they are almost seventy five percent of my entire portfolio.
बाकी लोग हैं जो यू नो IT करने आए हैं, एजुकेशन के लिए आए हैं, तो दे फ्लोटिंग पॉपुलेशन है। uh, मेरे uh, मेरा एवरेज टिकट वैल्यू आज गोल्ड में देखा तो अराउंड वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड और डायमंड में अराउंड वन लाख नाइन्टी थाउजेंड, और ये बढ़ ये बढ़ते जा रहा है।
हम्म।
और मैं बाहर भी जहाँ जाऊँगा तो मुझे लगता है कि वो स्टेट्स में the first low hanging fruits is people who are Maharashtrian again by caste और people who have been in Maharashtra here, उनका कनेक्ट है महाराष्ट्र से।
हम्म।
जैसे यूपी, बिहार और महाराष्ट्र में बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्ट है, एजुकेशन के लोग यहाँ पढ़ने आते हैं, एम्प्लॉयमेंट के लोग यहाँ आते हैं, तो ये स्टेट्स में महाराष्ट्रियन और महाराष्ट्र के अच्छा कनेक्ट है और ब्रांड मालूम है।
जी हाँ।
So we will want to go into areas where firstly brand is is quite well known, जहाँ पे ब्रांड के यूजर्स हैं, and then we feel that हमारे biggest USP is our family approach to the entire market.
Correct.
So मुझे लगता है ये एडवर्टाइजिंग, बड़े बड़े ब्रांड्स ये तो सब करेंगे, बट इसके इससे मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा to reach the customer and to connect to them.
हम्म।
So इसके लिए इसके लिए हम लोग बहुत एक्टिविटीज़ करते हैं, बीटेल एक्टिविटीज़ करते हैं, because we feel that is where the real value is.
जी हाँ। Right.
Jewellery buying is not just a jewellery, it's it's emotion.
right, वो वो it is the emotion and the customer connect is most important. मैं आपसे इजाज़त लूँगी, नहीं तो मेरी टीम बोलेगी पुणे की कंपनी तो मैं आप लोगों से ज़्यादा बात कर रही हूँ, लेकिन good luck to you and wish you all the very best.
Thank you, thank you.
Thank you.
तो पीएन गाडगिल ये आईपीओ मार्केट में आज खुल चुका है। चले लेंगे एक ब्रेक, फटाफट लौटते हैं। आप देख रहे हैं Khiladi No. 1 और एक जगह खाली थी देवांग के Portfolio में, तो उन्होंने एक स्टॉक आइडेंटिफाई कर लिया। देवांग बताइए।
नेक्स्ट स्टॉक रहेगा जेएसडब्ल्यू एनर्जी। ओवरऑल स्टॉक की बात करें, डेली चार्ट पे अच्छा बेस बनाया और अपसाइड रिज्यूम किया और हम प्रीएम्प्ट कर रहे हैं कि स्टॉक्स में ब्रेकआउट देखने मिल सकता है, तो जेएसडब्ल्यू एनर्जी खरीदने की सलाह रहेगी। स्टॉप लॉस रखना है 725, टारगेट है सेवन एट, सेवन एटी टू।
782 के लिए जेएसडब्ल्यू एनर्जी में एक मौका तेजी का, 725 पर स्टॉप लॉस लगाइएगा। चलिए फटाफट से सारे ट्रेड्स मैं आपके लिए रिकैप करती हूँ और फिर बात करेंगे कि कौन कहाँ पहुँच रहा है रिटर्न्स के लिहाज से। देवांग के Portfolio में अभी अभी जेएसडब्ल्यू एनर्जी आया, 782 टारगेट है, 725 स्टॉप लॉस। भारती एयरटेल 1650 के लिए बाय कॉल है, 1523 स्टॉप लॉस और ये कैरी कर रहे हैं पिडिलाइट 3420 का टारगेट, 3190 का स्टॉप लॉस। तीनों में सबसे बेहतर रिटर्न्स इनको मिल रहे हैं पिडिलाइट में। अगला Portfolio लेकर आते हैं हमारे जानकारों में से, आ, जो रूपक और ओम के पोर्टफोलियोज अब स्क्रीन पर आएँगे। आ, रूपक के Portfolio में आप गौर करिएगा, एक तो इन्होंने एंजल वन और डीएलएफ कैरी किया है, नया ट्रेड है Sumitomo chemical, 620 target, 537 stop loss. Angel one 2700 के लिए बाई साइड का ट्रेड था, डीएलएफ भी कैरी कर रहे हैं। सुमिटोमो मैक्सिमम रिटर्न्स दे रहा है, 0.21% की कमाई यहाँ पर भी होती हुई एंजल वन में। अब आइए आप ओम के Portfolio पर, और ओम ने भी बर्जर पेंट्स कैरी किया, टाटा एलेक्सी के ट्रेड को भी आई थिंक कैरी कर रहे हैं, हाँ। और गुजरात अल्कलीज नया जोड़ा, गुजरात अल्कलीज 970 टारगेट है, 805 का स्टॉप लॉस। इलेक्सी में 84 फिफ्टी का टारगेट रहेगा, रखेंगे आप। बर्जर पेंट्स एक परसेंट के गेन दे रहा है, टाटा एलेक्सी एक परसेंट का गेन दे रहा है, गुजरात अल्कलीज हल्का सा नीचे है। अब देखते हैं ओवरऑल रिटर्न्स की स्थिति कैसी बन रही है और कितना पुल बैक देखने को मिला है कल के मुकाबले। रूपक अभी भी minus six and half percent के रिटर्न्स पर हैं, लेकिन देवांग अब एक परसेंट की कमाई कर रहे हैं और Om Mehra point eight one percent तक का नेगेटिव रिटर्न दे रहे हैं। यह आपके लिए ताज़ा तस्वीर, लेकिन मैदान पूरा आ, खाली है कंसिडरिंग इस पूरे हफ्ते हम कई सारे ट्रेड्स हमारे जानकारों से आते हुए देखेंगे। चलिए, good luck to all of you. आपसे कल सुबह में ग्यारह बजे मुलाकात होगी और एक बजे जो भी अपडेट होगा वो हम शेयर जरूर करेंगे CNBC Awaaz के दर्शकों से। लेंगे एक ब्रेक, आगे फोकस कमोडिटी मार्केट के एक्शन पर।